आज जो प्रेश है कल आपने देखा होगा कि संसत के अंदर कल स्रीमा डावल गांदी जी ने संसत के पटल पर हिंदूओं को हिंसक असतवादी और नफरतवादी की औरोने संग्याती है वे न केबल जूट बोल रहे हैं बलकि एक से पचीस करोड हिंदूओं को अपमानित करने का काम कर रहे हैं कल की उनकी जो भासा आपने देखी होगी कि किस तरह से उन्होंने बार बार हिंदूओं को अपमान करने की बात कही है लगातार तीसरी बाद फेड कांग्रेस बार बार लौन्च करती है लेकिन आप देख पा रहे हैं लौन्च नहीं हो पा रहे हैं उसके बावजूद भी जो उन्होंने रिजेक्ट हो चुके हैं रावल गांदी का नेता फृत्वक्ष के रूट में ये पहला बासणी जूट नरासा और तत्तिहीर बातों को लेकर के था लोकसवा में राश्पती जी के आववासन पर चर्चा थी जिस पर रावल गांदी एक सब्त भी नहीं बोले रावल गांदी ने सदर में केबल जूट बोला रावल गांदी ने अपने भासन में ना केबल हिंदूों का गोर अप्मान कियا बलकि हिंदू समाज को हिंसक नबरती और जूटा बताने का काम भी किया ये कांग्रेस की आदत रही है कि तुस्ष्ठी करन की नीती अपना कर बोटों का धूरी करन का का काम करते हैं और एक दूसरे में बेवनस्ता पहलाने का काम एनों ने किया है कांग्रेस नेता सदेब हिंदू समाज के खिलाब बोलते रहे हैं आपने देखा होगा बर्स 2010 में ततकाली ग्रह मंत्री पी चितमरं बर्स 2013 में ततकाली ग्रह मंत्री सुसिल कुमार सिंदे इसी जैपुर में हिंदूों को आतंक बादी बताया था और बाद में उनको माफी भी मांगनी पड़ी हिंदूों को हिंसब और अवसर बादी बताना संसद की बहस के दोरान ईस्वर के चित्रों को सामने रखना और इस पर राजनीती करना एक नेता जो प्रितपक्ष का नेता है उसको सोवा नहीं देता है मैं स्रीमान रहुल गांदी को कहना चाहता हूं कि आपको विचार करना पड़ेगा सोचना भी पड़ेगा और आपको पड़ना भी पड़ेगा के हिंदु कौन है धिंदु वो है जो हिंदु बस्देव फुतम की भावना को रखने वाला है हिंदु वो है जो सर्वे भावंतु सुक न्स निरामया की कामना करने वाला हिंदु है हिंदू जीव प्रिकृती जड़ चेतन में ब्रह्म को साक्षापकार करने वाला है धर्म कीजे हो अधर्म का नास हो प्राणियों में सदबाबना हो बिस्व को अकल्यार हो इस मंत्र को जीने वाला हिंदू है प्राणी मात्र में इस्वर का बास देखने वाला हिंदू है अरे हम तो प्रिकृती में भी इस्वर मान के चलते हैं प्रिकृती में में हमारी पर्यावनन के आदार पर भी हम ब्रक्षों को भी पूछते हैं हमारे पाड़ों को भी पूछते हैं हम नदियों को भी पूछते हैं, हिंदू की परवासा बहुत बड़ी परवासा है, हिंदू की परवासा, रावल जी आप नहीं सीख सकते, क्योंकि आपके अंदर वो संसकार नहीं है, बगवान सिम्ख की तस्वीर संसर्थ में दिखा रहे हैं, अरे रावल गान्दी जी, ये तस्वीर आपने तो अभी पास साथ साल से देखनी शुरू किया है, हिंदू जब घर में बच्चा जन्म लेता है, जन्म से लेकर मिर्टू दख, इसे अपने सीने में रखता है, ये वो तस्वीर है, उसे रावल गान्दी के प्रमान पत्र की आवजश सकता नहीं है, कहिंदू क्या है, रावल गान्दी तो वो हैं जिसने अपनी सपत में इस्वर का नाम नहीं लिया, अपनी वोशी राजनीती और एक बर्ग बिसेश को खुश करने के लिए, ये हिंदू को गाली देना रावल गान्दी की आदत बन चुकी है, कांग्रेश का तरित ही हिंदू ब्रोधी बन चुका है, मैं कहना चाता हूँ, एक बार वो देख लें, कि उन्होंने किस तरह से किया है, ये कहां से सीख कर गया है, आपको अपने जो पूरवच्टे या अपने जिदे उन्चे यही शिक्ष्य मिली थी क्या, अरे हिंदू तो वो होता है, इस देश के अंदर अतकर्मानकारी आए, उन्होंने भी सोचा था, कि हिंदू संस्किर्थी को हम मिटा देंगे, लेकिन आज वो काह हैं, यह देख लिजिए ध्यास काहनी सुना देगा, जो इस संस्किर्थी को बदलने के लिए आए थे, वो इस संस्किर्थी के अंदर समा गए हिंदू संस्किर्थी बहुत संस्किर्थी है, विपक्ष के नेता के रूप में, रावल गांदी ने कहा अगनी बीर योजना में सहीदों को मौवजन नहीं मिलने की बात कहका अगनी बीर सेनकों का अपमान करने का काम किया है कल उनके जूट की पोल रक्षा मंत्री सिरी राजनाज सिंग्जी ने संसन में ही खोल दी थी जब सिरी राजनाज सिंग्जी ने उन्हें जवाब देते हुए कहा था कि अगरी वीर सहीद के परजनों को एक करोर रुपे की रासी दी जाती है इस जूट से काम नहीं चलेगा रावल गांदी विपक्स के नेता तो बन गए लेकर उन्हें सदन की परंपरा नियमों की जानकारी नहीं है इसलिए लोग सब आज्यक्ष पर भी उन्होंने गेर जमेदराना टिपड़ी करना भी भाग दुखत है किसानों के बारे में जूट बोला आयुद्या पर भी जूट बोला ऐसा लगता है कि राउल गांदी ने जूट की दुकान खोड रखी है और जूट की दुकान के मात्यम से जूट की दुकान की मात्यम से वो जन्ता को बरगलाना चाहते है मैं कहना चाहता हूँ इस देश की संस्किर्थी को कोई नहीं मिटा पाया आपके जो संसकार हैं जो आपको मिले हैं कहां से मिले हैं कैसे मिले हैं इस बर भी आपको विचार करना होगा ये इतना बड़ा देश आपके इस अफमान को नहीं से सकता आने वाले समय में आपको इस हिंदू का जो अपमान किया है आपको पता चलेगा के हिंदू क्या होते हैं मैं आज की प्रेस आपके मात्यम से अंत मैं इतना कहना चाहता हूँ जो इस देश को नहीं समझ सका हिंदू को नहीं समझ सका वो क्या समझेगा यह मैं उन से उतर चाता हूँ